हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania With Ankur में। आज IDBI Executive का एक शिफ्ट में एग्ज़ाम था। एग्ज़ाम के बाद लगातार कमेंट्स भी आ रहे हैं कि सर हमारे 110, 115, 125, 140 इस तरह के अटेम्प्ट हुए हैं, तो क्या चांस रहेगा हमारे एग्ज़ाम क्लियर होने का और इस बार क्या एक्सपेक्टेड cutoff रह सकती है IDBI Executive की। सबसे पहले वैकेंसीज की बात करें तो लगभग लास्ट ईयर के बराबर हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि last year IDBI assistant manager और एग्जीक्यूटिव का एक साथ में नोटिफिकेशन आया था, मतलब कि आप दोनों में से सिर्फ एक पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते थे। लेकिन इस बार ऐसा नहीं था। IDBI Executive का इस बार अकेला नोटिफिकेशन आया था, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल थे वो अप्लाई कर सकते थे। तो इस साल जो कैंडिडेट की संख्या है लास्ट ईयर से थोड़ी ज़्यादा ही देखने को मिलेगी। इंपॉर्टेंट ये रहेगा कि कितने कैंडिडेट एग्जाम में अपीयर हुए हैं। पेपर की बात करें तो बिल्कुल भी हलवा एग्जाम नहीं था। रीजनिंग और क्वांट में काफ़ी क्वेश्चंस ऐसे थे जो कैलकुलेटिव थे और जिनमें टाइम भी लग रहा था। तो जिनका रीजनिंग, DI और क्वांट में क्वेश्चन का सिलेक्शन अच्छा रहा है उनके थोड़े से अच्छे अटेम्प्ट भी देखने को मिले हैं। और जीए की बात करें तो आप सबको पता ही है कि क्या ही लेवल आज देखने को मिला है। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनके सबसे कम अटेम्प्ट आज जीए में ही देखने को मिले हैं और काफ़ी सारे कमेंट्स भी आ रहे हैं कि सर सबसे ज़्यादा डर जीए की cutoff का ही लग रहा है। अगर लास्ट ईयर की बात करें तो लास्ट ईयर सबसे लोएस्ट cutoff जीए की ही देखने को मिली थी, जनरल की शायद 4 के आसपास रही थी। तो इस साल भी जिस तरह का लेवल हमें जीए का देखने को मिला है तो इस साल भी लोएस्ट cutoff हमें जीए में देखने को मिलेगी। इसलिए परेशान नहीं होना है कि हमारी सेक्शनल cutoff क्लियर हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी। एक ओवरऑल एवरेज अटेम्प्ट की बात करें जो इस साल देखने को मिले हैं तो वही 115 120 के रेंज में देखने को मिले हैं। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट्स 140 150 भी बनाकर आए हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट वही रहेगा कि एक्यूरेसी आपकी क्या रही है। अगर एक एक्सपेक्टेड cutoff की रेंज की बात करें तो जनरल की बात करें तो 110 से 115 के आसपास देखने को मिल सकती है। अब थोड़ी बहुत कम या थोड़ी बहुत ज़्यादा भी जा सकती है। अब जिन्होंने आज IDBI Executive का एग्जाम दिया है तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपके टोटल अटेम्प्ट क्या हुए हैं, सब्जेक्ट वाइज आपके क्या क्या अटेम्प्ट रहे हैं और किस कैटेगरी से। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।